सभी को मेरा राम राम। आज हम वृत्त से संबंधित कुछ प्रश्नों पे चर्चा करेंगे। ये जो प्रश्न है वो कॉम्पिटिटिव एग्जाम में बहुत ज़्यादा पूछे जा सकते हैं, तो हमें उसके बारे में नॉलेज होनी बहुत ज़रूरी है। तो उसके विषय में आज हम थोड़ा सा डिस्कस करते हैं। तो शुरू करते हैं आज का टॉपिक, ज़्यादा लंबी ना बात करते हुए टॉपिक पे आते हैं। तो जैसे एक नॉर्मल सा प्रश्न आता है कि वृत्त का आंशिक माप कितना होता है, तो वृत्त का अंश माप जो होता है वो होता है 360 डिग्री। जो वृत्त हमारा होता है, पूरा Circle होता है, उसका आंशिक माप होता है 360 डिग्री। और जो हमारा अर्धवृत्त होता है, अर्धवृत्त का आंशिक माप होता है 180 डिग्री। तो इस तरह के प्रश्न है। जैसे हम एक अगला प्रश्न पढ़ते हैं कि वृत्त की सभी त्रिज्याएं समान होती है। वृत्त के अंदर जितनी भी त्रिज्याएं बनती है वो लंबाई में हमेशा इक्वल होती, बराबर होती है, उसकी लंबाई जो है वो ज़्यादा कम नहीं होती है। इसी तरह से व्यास से संबंधित प्रश्न दो तीन हमारे प्रश्न बनते हैं, जैसे कि एक वृत्त के अनेक व्यास हो सकते हैं। वृत्त में कितने भी आप बना, व्यास बना सकते हैं। जैसे कि आप चित्र में देख रहे हैं बहुत सारी लाइनें लगी हुई है और ये जो है एक लाइन है, एक बिंदु से, परिधि के एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक जा रही है और सेंटर से होकर जा रही है। तो कितने भी जो है वो व्यास हो सकते हैं। और इसका एक और फैक्ट होता है, वृत्त के सभी व्यास की लंबाई बराबर होती है। ये भी एक पक्का फैक्ट है कि बहुत सारे व्यास जो है एक वृत्त के अंदर होते हैं और सभी व्यास जो है वो लंबाई में बराबर होते हैं। एक और इस व्यास पे फैक्ट है कि वृत्त का व्यास उस वृत्त की सबसे लंबी जीवा होती है। जीवा के बारे में आपने पढ़ा होगा, नहीं तो इससे पहले मैंने एक वीडियो बनाई थी, उसमें आप देख सकते हैं जीवा की परिभाषा मैंने उसमें आपको बताई थी, आप वीडियो को देख सकते हैं। वीडियो का वीडियो का जो लिंक है वो मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, नहीं तो बताने के लिए मैं आपको बताता हूँ कि चाप के सिरे को मिलाने वाली रेखा को जीवा कहता है। पर जो व्यास होता है वो सबसे बड़ी जीवा होती है, उससे बड़ी जीवा और कोई नहीं हो सकती है। तो ये भी व्यास पे देखो तीन प्रश्न हमारे बन रहे थे कि पहला था कि व्यास जो है वो एक वृत्त में अनेक हो सकते हैं, एक ही नहीं हो सकता, बहुत सारे हो सकते हैं। दूसरा था कि क्या सभी व्यास की लंबाई बराबर होती है, तो हाँ बिल्कुल सभी व्यास की जो लंबाई है वो इक्वल होती है और जो व्यास होता है वो सबसे बड़ी जीवा भी होता है। इस तरह से प्रश्न बने थे। अगला प्रश्न हम पढ़ते हैं कि अर्धवृत्त का एक कोण समकोण होता है। ये यूनिवर्सल ट्रूथ है कि जो अर्धवृत्त होगा उसके अंदर एक जो कोण होता है वो समकोण होता ही है, चाहे आप किसी तरह का भी अर्धवृत्त के अंदर एंगल बनवा लो, एक एंगल दो एंगल कोई से बना लो, तीसरा जो एंगल बनेगा वो हमेशा नब्बे डिग्री का ही होता है। अगला एक फैक्ट है कि वृत्त के अंदर स्थित किसी बिंदु से कोई स्पर्श रेखा नहीं खींची जा सकती है। यदि वृत्त के अंदर कोई पॉइंट दिया हुआ है तो उससे किसी भी तरह की आप स्पर्श रेखा नहीं खींच सकते, क्योंकि स्पर्श रेखा तो बाहर से स्पर्श करती हुई जाएगी। तो अंदर यदि वृत्त है, इस तरह का प्रश्न आता है कि क्या हम वृत्त के अंदर रखे हुए पॉइंट से स्पर्श रेखा खींच सकते हैं, तो नहीं खींच सकते, क्योंकि ये वृत्त के अंदर पॉइंट है, उससे हम रेखा नहीं खींच सकते। अगला प्रश्न है कि वृत्त पर स्थित किसी एक बिंदु से होकर जाने वाली केवल एक ही स्पर्श रेखा खींची जा सकती है। जैसे कि आप देख सकते हैं वृत्त के ऊपर ये जो आपका Circle बना हुआ है, Circle पे एक पॉइंट दे रखा है, तो इस पॉइंट से हम एक ही स्पर्श रेखा खींच सकते हैं, दूसरी नहीं खींच सकते, क्योंकि एक पॉइंट था, एक से हमने सीधी रेखा खींच दी है, तो एक ही हम इससे रेखा खींच सकते हैं। जबकि इसके विपरीत अगला प्रश्न हम पढ़ते हैं कि वृत्त के बाहर स्थित किसी बिंदु से होकर जाने वाली दो स्पर्श रेखाएं खींची जा सकती है। वृत्त के बाहर स्थित कोई बिंदु है तो उससे होकर जाने वाली हम दो स्पर्श रेखा खींच सकते हैं। जैसे कि आप चित्र में देख रहे हैं, वृत्त है, वृत्त से बाहर बिंदु दिया गया है, तो एक रेखा ऊपर से जा रही है, एक रेखा नीचे से जा रही है। तो यदि वृत्त के अंदर, वृत्त की परिधि में वृत्त पॉइंट रखा हुआ था, तो वृत्त की परिधि में जो पॉइंट था उससे सिर्फ हम एक ही स्पर्श रेखा खींच पा रहे थे, जबकि वृत्त के बाहर यदि पॉइंट दिया हुआ है तो वहाँ से हम दो स्पर्श रेखाएं खींच सकते हैं। अगला हम पढ़ते हैं कि दो वृत्तों के उभयनिष्ठ बिंदु को स्पर्श बिंदु कहते हैं। सबसे पहले तो हमें ये समझना है कि उभयनिष्ठ क्या होता है। उभयनिष्ठ होता है कॉमन, जो संयुक्त बिंदु होता है। जैसे आप देख सकते हैं दो वृत्त बने हुए हैं, इनके सेंटर में दोनों वृत्त जहाँ पे आपस में मिल रहे हैं, यहाँ पे जो पॉइंट दिया है इसको कहते हैं हम स्पर्श बिंदु। तो वृत्तों का स्पर्श बिंदु इसको कहते हैं उभयनिष्ठ बिंदु। इस तरह से अगला एक प्रश्न हम पढ़ते हैं, लास्ट प्रश्न है कि किसी बाह्य बिंदु से वृत्त पर खींची गई दो स्पर्श रेखाओं की लंबाई बराबर होती है। जैसे हमने इससे पहले भी एक प्रश्न पढ़ा था कि वृत्त के बाहर यदि पॉइंट दिया है तो वहाँ से हम दो स्पर्श रेखा खींच सकते हैं। उसी से संबंधित है कि वृत्त के बाहर बाह्य जो बिंदु है वहाँ से जो हम रेखाएं, दो रेखाएं खींचते हैं, वो दो रे, दो स्पर्श रेखा तो खींच ही सकते हैं, पर उन दोनों रेखाओं की लंबाई भी हमेशा बराबर होती है। तो इस तरह से प्रश्न जो, इस तरह के जो प्रश्न है ये कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। और इसी तरह के और प्रश्नों को जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching my channel.